सबको को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। तो बहत्तर वर्षों बाद आए इस सावन में अब आखिरी दिन बचे हैं, आखिरी दस दिन बचे हैं, केवल और केवल दस दिन शेष है। यदि आज भी आप इस वीडियो को देख के उपाय नहीं कर सके तो आखिरी के नौ दिन ये उपाय अवश्य ही कर लेना। नौ दिन यदि आपने ये एक फूल समर्पित कर दिया शिव जी को तो बाबा भोलेनाथ सावन समाप्ति पर ही आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर देंगे। कौन सा है वो पुष्प और कैसे करना है आपको वो उपाय, पर उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर भी कर दो। तो वो पुष्प है शमी का पुष्प, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो। ये आप देख रहे हो शमी का पुष्प। ये शमी के पुष्प आपको सावन के आखिरी दिन, क्योंकि आप सभी जानते हो कि ये जो shamipushp है ये अब सावन के बाद समाप्त हो जाएंगे, यानी कि बहुत अधिक गर्मी में और बहुत अधिक सर्दी में ये शमी के पुष्प नहीं आते। केवल वर्षा ऋतु के समय होता है जब ये शमी के पुष्प दिखाई देते हैं, यानी कि शमी के पुष्प आते हैं। तो आपको क्या करना होगा, शमी के इन पुष्पों को लेना होगा। शमी के पुष्प आप देख सकते हो, इन शमी के पुष्पों को लेना होगा। प्रतिदिन आपको प्रदोष काल में जाना होगा भगवान शंकर के मंदिर में, शंकर जी के मंदिर में प्रदोष काल में जाइए और सात शमी के पुष्प अपने हाथ में रखिए। सातों शमी के पुष्प एक साथ अपने हाथ में रखकर आपको किसी भी एक महादेव का स्मरण करना है। अब वो एक महादेव कौन सा है, मान लो कि आपको रोग मुक्ति करनी है तो कुंदकेश्वर का स्मरण कीजिए। यदि आपको संतान प्राप्ति करनी है तो तुमरुकेश्वर का स्मरण कीजिए, tumrukeshwermahadev का। यदि आपको धन प्राप्ति करनी है तो कुबेर भंडारी कुबेरेश्वर महादेव का स्मरण कीजिए। और यदि आपको विषम परिस्थितियों से बाहर निकलना है तो आप हाटकेश्वर महादेव का स्मरण कीजिए। और यदि आपकी इच्छा कोई विशेष मनोकामना है उसको पूर्ण करना है तो आपको फिर अवधूतेश्वर महादेव का नाम लेना होगा। और यह अवधूतेश्वर महादेव का नाम कितने बार लेना होगा आपको, कुल सात बार। सात बार यदि आप कुंदकेश्वर का नाम ले रहे हो तो सात बार लोगे, तुमरुकेश्वर का नाम ले रहे हो तो सात बार लोगे, कुबेर भंडारी का नाम ले रहे हो तो सात बार लोगे, और हाटकेश्वर का नाम ले रहे हो तो सात बार लोगे। कोई भी एक महादेव का लेना, ऐसे नहीं आप ये सभी महादेव का नाम लेना शुरू कर दो, कोई भी एक महादेव का नाम आपको सात बार लेना है। वो सात फूल अपने हाथ में रखकर सात बार किसी भी एक महादेव का नाम लेकर आपको नाम लेना है और नाम लेकर वो सभी के सभी पुष्प एक साथ भगवान शंकर के शिवलिंग पर समर्पित कर देने हैं। प्रदोष काल में करना है प्रतिदिन आपको ये उपाय। प्रदोष काल में सात बार वो पुष्प आपको समर्पित करने हैं भगवान शंकर के शिवलिंग पे कोई भी एक महादेव का नाम लेके। यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कर दो। यदि सावन के आखिरी दस दिन आपने लगातार ये उपाय कर लिया तो भगवान शंकर आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर देंगे। यदि दस दिन ना कर पाओ तो नौ दिन करो, नौ नहीं कर पाओ तो आठ दिन तो कम से कम करो, इस उपाय को अवश्य ही करो। अब हम चलते हैं हमारे इस वीडियो के दूसरे उपाय की तरफ। दूसरा जो उपाय है, दूसरा उपाय है रोग मुक्ति के लिए दुर्वा वाला उपाय। रोग मुक्ति के लिए दुर्वा आपको किस प्रकार से समर्पित करनी है, सात दुर्वा लेनी है। कितनी दुर्वा लेनी है? सात दुर्वा ले लेनी है। और ये सात दुर्वा लेकर जहाँ से शिवलिंग पे से जल नीचे गिरता है, बिल्कुल इस स्थान पर आपको वो सात दुर्वा हाटकेश्वर महादेव, कौन से महादेव? हाटकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करनी है। यहाँ पर समर्पित कर दो। दो मिनट बाद, एक मिनट बाद ये सभी दुर्वाओं को उठा लो। उठाने के बाद में आपको गणेश जी के चरणों पर, जो गणेश जी हैं, ये जो गणेश जी आप देख रहे हो, इन गणेश जी के चरणों पर, जो भगवान शंकर के साथ में गणेश जी हैं, इनके चरणों पर उस दुर्वा को स्पर्श कराना है। स्पर्श कराते समय मयूर ध्वज गणेश का नाम लीजिए और इसके बाद में वो जो दुर्वा है उनको भगवान शंकर के शिवलिंग में जो गणेश जी का स्थान है, इस स्थान पर भी स्पर्श कराना है। स्पर्श कराकर अपने साथ में उन दुर्वा को घर पर लेकर आ जाइए और फिर घर पर दुर्वा को लाने के बाद अगले दिन सुबह सुबह उठकर आपको प्रतिदिन एक एक दुर्वा खानी है। वो सात दुर्वा सात दिन खाओ और आपकी शरीर की कोई भी बीमारी है, कोई भी रोग है, वह पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। तो सावन के इस महीने में कीजिए यो दो में से कोई भी एक उपाय। यदि आपको समस्त मनोकामना पूर्ण करनी है तो कैसे भी करके shamipushp को ढूंढकर इन उपायों को अवश्य ही कीजिए। वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब करके वीडियो शेयर कर दीजिए। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।